दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें साथी बेल के आइकन पर भी क्लिक कर दें असान गरेलू उपाईयों के बारे में, कारगर गरेलू उपाईयों के बारे में दुस्तो चेहरे पर होने वाले ओपन पोर्ट्स, एकने, ब्लेक हैट्स ना सिर्फ आपकी खुबसूरती को विगारते हैं बल्कि स्किन के लिए भी काफी नुकसान दायक होते हैं ऐसे में आपको इसकिन का खास खयाल रखना पड़ता है ये समस्याएं आम तोर पर मिट्टी, हाईजिन की कमी, स्ट्रेट्स, निन की पूरी नहोने की कारण या फिर पोशन तत्वों की कमी के कारण होता है लेकिन इसका आप गरेलू उपाई से भी समाधान कर सकते हैं तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं कि बलेक हेट्स की समस्या के लिए हम गर पर क्या उपाई कर सकते हैं आप क्या गरें दूस्तों, शेहत को हलका गर्म करें और 10-15 मिनिट तक बलेक हेट्स वाली जगह पर लगाएं और उसके बाद आप पानी से दो लें अगर आप इस ट्रीटमेंट को करते हैं तो यह सबसे कारगर ट्रीटमेंट होता है बलेक हेट्स के लिए इससे आपको बलेक हेट्स की समस्या से निजात मिल जाता है नेक्से दोस्तों आप एकने से चुटकार पाने के लिए आप क्या कर सकते हैं मसूर की डाल दो चमच ले ले और उसे बारिक पीस ले इसमें आप थोड़ा सा दूद और गी मिलाकर फेट ले और पतला लेब बना ले इसलिए आपको मुहासो पे लगाएं एकने पे लगाएं अगर आप इसलिए आपका यूज करते हैं तो भी आपको एकने से चुटकार मिल जाता है उसके बाद आप जो जाइफल होता है वो भी एकने के लिए काफी फायदे मन होता है मुहासो को दूर करने के लिए आप जाइफल का भी यूज़ कर सकते हैं आप यागर हैं एक साफ पत्तर पर पानी डाल कर जाइफल को घिस कर उसका लेब बना ले पैस्ट बना ले और कील मुहासो पे लगाएं तो ये भी आपको मुहासो से चुटकरा दिला देता है गाय के ताजे दूद में चिरुणजी पिसकर इसका लेब बना कर चेहरे पे अगर आप लगाते हैं और सूखने के बाद इसे दो लेते हैं तो मुहासो की समस्या से आपको निजात मिल जाता है तो ये हो गया दोस्तो एकने के लिए उप्पाएं अगर आप ओपन पोर्स यानि की खुले रोमचिद्र की समस्या से परिशान है तो आप शेहद का यूज़ कर सकते हैं इसमें निम्बू का रस और चीनी के साथ शेहद का पेक बनाकर चेहरे पे अगर आप लगाते हैं अगर थोड़ा निम्बू का रस ले ले उसमें चीनी मिला ले और उसमें शेहद मिला ले और अगर आप इसे पेस पे लगाते हैं तो इसे आपकी स्कीन निखर जाती है इसे आप जिब चेहरे पे लगा लेते हैं तो उसके बाद आप थोड़ी सी स्किन की मसाज करें और उसके बाद गुन-गुने पानी से चेहरा दो लें तो इससे ओपन पोर्स की समस्या से निजात मिल जाता है दोस्तों यह है कुछ कारगर गरेलो उपाए उमीदें आप कोई जानकरी पसंद आई होगी अगर आप कोई जानकरी पसंद आई हो तो हमारे चनल आप ज़रूर सस्क्राइब करें दन्यवाद